नमस्कार साथियों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ वर्ण विचार का पार्ट तीन। इसमें कुल पच्चीस प्रश्न हैं, तो बिना समय वेस्ट किए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, भाषा की सबसे छोटी इकाई है। तो इसका उत्तर है डी, वर्ण। प्रश्न संख्या दो, हिंदी में मूलतः कितने वर्ण हैं? तो इसका उत्तर है डी, चौवालीस। यदि पूछा जाए हिंदी वर्णमाला में कितने वर्ण हैं तो उसका उत्तर होगा बावन। प्रश्न संख्या तीन, हिंदी भाषा में वह कौन सी ध्वनियाँ हैं जो स्वतंत्र रूप से बोली या लिखी जाती हैं? इसका सही उत्तर है ए, स्वर। प्रश्न संख्या चार, जिन वर्णों के उच्चारण में वायु का प्रवाह रुक कर या घर्षण के साथ निकलता है उसे कहते हैं। तो इसका सही उत्तर है व्यंजन। प्रश्न संख्या पाँच, स्वर कहते हैं। इसका सही उत्तर है बी, जिनका उच्चारण बिना अवरोध अथवा विघ्न बाधा के होता है। प्रश्न संख्या छः, स्पर्श व्यंजन कितने हैं? तो इसका सही उत्तर है डी, पच्चीस। प्रश्न संख्या सात, हिंदी में स्वरों के कितने प्रकार हैं? तो इसका उत्तर है सी, तीन, ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत। प्रश्न संख्या आठ, हिंदी वर्णमाला में अंग और अह क्या है? इसका सही उत्तर है सी, अयोगवाह। प्रश्न संख्या नौ, जिनके उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है वह कहलाते हैं। तो इसका उत्तर है प्लुत स्वर। प्रश्न संख्या दस, निम्नलिखित में से कौन स्वर नहीं है? तो इसका सही उत्तर है डी, य। प्रश्न संख्या ग्यारह, उच्चारण के समय जीभ की स्थिति के अनुसार स्वरों के कितने भेद दिए गए हैं? तो इसका सही उत्तर है बी, तीन, अग्र, मध्य और पश्च। प्रश्न संख्या बारह, वह ध्वनियाँ जो स्वरों की सहायता के बिना उच्चारित नहीं हो सकती वह क्या कहलाती हैं? तो इसका उत्तर है सी, व्यंजन। प्रश्न संख्या तेरह, निम्नलिखित में एक स्पर्श व्यंजन है। इसका सही उत्तर है बी, छ। प्रश्न संख्या चौदह, हिंदी वर्णमाला के अंतिम पंचमा अक्षरों का उच्चारण स्थान क्या है? इसका सही उत्तर है ए, अनुनासिक। प्रश्न संख्या पंद्रह, अंतस्थ व्यंजन है। इसका सही उत्तर है य र ल व। य र ल व का जो सही क्रम होता है वो होता है य व र ल।
प्रश्न संख्या सोलह, श श स ह व्यंजन है। इसका सही उत्तर है बी ऊष्म। प्रश्न संख्या सत्रह, उत्क्षिप्त व्यंजन है। इसका सही उत्तर है ड और ढ। प्रश्न संख्या अठारह, ज्ञ वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? इसका उत्तर है बी ज घन य। प्रश्न संख्या उन्नीस, क्ष, त्र और ज्ञ की गणना स्वतंत्र वर्गों में नहीं होती क्योंकि? इसका उत्तर है ए यह संयुक्त व्यंजन है। प्रश्न संख्या बीस, हिंदी में व्यंजन वर्गों की संख्या है। इसका उत्तर है सी तैंतीस। प्रश्न संख्या इक्कीस, कंठ्य ध्वनियाँ कौन सी है? इसका सही उत्तर है सी क ख ग घ। प्रश्न संख्या बाईस, ध्वनियों का उच्चारण स्थान है। इसका सही उत्तर है बी तालव्य। प्रश्न संख्या तेईस, परुष व्यंजन कौन से होते हैं? इसका सही उत्तर है क अघोष। प्रश्न संख्या चौबीस, भाषा निर्माण की इकाइयों का सही क्रम क्या है? इसका सही उत्तर है ध्वनि, शब्द, पद और वाक्य। प्रश्न संख्या पच्चीस, स्वर कहते हैं। इसका सही उत्तर है स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले वर्णों को। हमने सभी प्रश्नों को सॉल्व कर लिया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। अब मिलते हैं अगली वीडियो में।